नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे raja nabhag की कथा, जिन्हें भगवान शंकर ने प्रसन्न होकर सनातन ब्रह्म तत्व का ज्ञान दिया था। तो चलिए शुरू करते हैं। जब वह गुरुकुल से विद्या अध्ययन कर लौटा तो उसने देखा कि उसके शेष भाइयों ने पैतृक संपत्ति का बंटवारा कर लिया है। नभाग ने पूछा कि उसे बंटवारे में क्या दिया है, तो भाइयों ने कहा कि हमने तुम्हारे हिस्से में पिताजी को दिया है। नभाग ने पिताजी जो स्वयं आश्रम में रहने चले गए थे से जाकर कहा कि पिताजी, मेरे बड़े भाइयों ने हिस्से में मेरे लिए आपको दिया है। मैं बड़ा भाग्यशाली हूं, क्योंकि पिता से बड़ी संपत्ति दुनिया में दूसरी नहीं है। मुझे आपकी सेवा का अवसर परमात्मा ने दिया है। बहुत सुंदर कथा है यह। आज के बेटे तो वृद्ध माता-पिता को भार समझते हैं, उनकी घोर उपेक्षा करते हैं। कई माता-पिता को तो आज वृद्धाश्रम में वृद्धावस्था गुजारनी पड़ रही है। आज के पुत्रों को नभाग की पितृभक्ति से कुछ तो प्रेरणा लेनी चाहिए। शास्त्रों की कथाएं हमारे वर्तमान समाज की अति स्वार्थपूर्ण विचारधारा को परिवर्तित कर आदर्श परिवार स्थापित करने में अहम भूमिका निभाती है। शास्त्रों का स्वाध्याय जीवन में सुख, शांति एवं समृद्धि लाता है। मनुस्मृति में वृद्धों की सेवा की महानता, वृद्धों की सेवा की महानता एवं उसके फल को रेखांकित किया गया है। अभिवादन शीलस्य नित्य वृद्धोपसेविनः चत्वारि तस्य बंधते आयुर्विद्या यशो बलम। जिसका स्वभाव अभिवादन करने का है और जो विद्या एवं अवस्था में वृद्ध पुरुषों की नित्य सेवा करता है, उसके आयु, विद्या, कीर्ति और बल इन चारों की नित्य उन्नति हुआ करती है। नभाग को उसके पिता ने एक यज्ञ पूर्ण पूर्ण करने हेतु भेजा जो पूर्ण नहीं हो पा रहा था। नभाग ने पिता के बताए अनुसार उसे पूर्ण कराया। इससे प्रसन्न होकर अंगिरस गोत्री ब्राह्मणों ने यज्ञ का बचा हुआ धन नभाग को दे दिया और वे स्वर्ग में चले गए। नभाग जब वह धन लेने लगा तो एक काले रंग का पुरुष वहां आया और उसने कहा, इस यज्ञ भूमि में जो धन बचा है वह मेरा है। नभाग ने कहा कि ऋषियों ने यह धन मुझे दिया है, इसलिए यह मेरा है। इस पर उस पुरुष ने कहा कि तुम अपने पिता से पूछ कर आओ कि धन किस, धन पर किसका अधिकार है। नभाग ने आकर बताया कि पिताजी के अनुसार यह यज्ञ में शेष बचा धन रुद्रदेव का ही होता है। काले पुरुष के रूप में भगवान शंकर ही थे। महादेव जी ने नभाग एवं उसके पिता की प्रशंसा करते हुए कहा कि तुम्हारे पिता ने धर्मानुकूल निर्णय दिया और तुम्हारे और तुमने भी आकर सत्य ही कहा है। मैं तुमसे अति प्रसन्न हूं, अतः तुम्हें सनातन ब्रह्म तत्व का ज्ञान देता हूं और यह धन भी तुम्हें देता हूं। इस प्रकार नभाग को दुर्लभ ज्ञान एवं विपुल धन प्राप्त हुआ। उनका शेष जीवन बहुत सुख शांति पूर्वक बीता। खूब यश कीर्ति उन्हें जीवन में मिली। नभाग के एक पुत्र हुए जिनका नाम था अम्बरीश। नीति शास्त्र समझने के लिए भागवतकार ने यह कथा कही है। यह कथा स्पष्ट संकेत देती है कि पिता की आज्ञा मानने वाले, उनकी सेवा करने वाले पुत्रों को जीवन में सुख, शांति, यश, कीर्ति, धन संपदा सभी कुछ प्राप्त होती है। संत कवि तुलसीदास जी ने भी मानस में यही मत व्यक्त किया है। अनुचित उचित विचारु तजी जे पलही पितु बैन, ते भजन सुख सुजस के बसही अमरपति हेन। कथा यह भी कहती है कि जीवन में धर्म एवं नीति को कभी मत छोड़ो, चाहे कितनी भी विपरीत परिस्थितियां आए, मुसीबतें आ घेरे, पर नीति से मत डिगो। धर्मयज्ञ और नीतियज्ञ व्यक्तियों की रक्षा एवं सहायता स्वयं भगवान करते हैं। नभाग के पिता धन पर नभाग का अधिकार भी बता सकते थे। नभाग भी धन लेने के लिए हट कर सकता था, पर दोनों ने ऐसा नहीं किया। वे नीति पर चले, धर्म को पकड़े रहे। अतः महादेव जी ने प्रसन्न होकर उन्हें सब कुछ दिया। आज का मनुष्य तो धर्म एवं नीति को भूल ही गया है। वह तो येन केन प्रकारेण धन संपदा बटोरने हथियाने में लगा हुआ है। इसी का परिणाम है कि समाज में चोरी और कलह एवं अशांति है। राजनीति से आज नीति के निकल जाने से राजनीति में भारी विकृति आ गई है और इसीलिए देश एवं दुनिया आज लगातार पतन की ओर अग्रसर हो, होती जा रही है। मानव मूल्य लुप्त होते जा रहे हैं। संबंधों में खटास, परिवार में टूटन विघटन जैसे हालात मनुष्य की नीति से च्युत होने के कारण ही बने हैं और बन रहे हैं। इन कथाओं से शिक्षा लेकर हमें संभलना होगा। तो दोस्तों, यह थी राजा नभाग की कथा।
उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली कथा में, तब तक के लिए धन्यवाद।